दुनिया भर में corona तेजी से अपने पैर पसार रहा है। दिन ब दिन नए नए पॉजिटिव केस सामने आ रहे हैं। इन मरीजों को उपचार दिया जा रहा है, लेकिन इस बीच एक और नया खतरा सामने आया है। वो खतरा है Silent Patient. पूरी दुनिया corona के लक्षण जानती है। सभी को पता है कि सर्दी, जुकाम, साथ ही डायरिया और सूंघने की क्षमता कम होना corona virus के लक्षण हैं। लेकिन बड़ी संख्या में ऐसे लोग हैं जिनमें इस तरह के लक्षण दिखाई नहीं दिए। WHO का कहना है कि ऐसे केस चिंता का विषय है। वहीं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के एक शोध में ये बात सामने आई कि लगभग एक चौथाई संक्रमित मरीजों में कोई लक्षण नहीं दिखाई दिए। वहीं अमेरिका की कम्युनिटी सेंटर सीडीसी के एक अध्ययन में सामने आया कि 80% लोगों में पहले एक महीने तक कोई भी लक्षण नहीं दिखाई दिए। वहीं Indian Council of Medical Research ICMR का कहना है कि 20 से 60 साल की उम्र के लोगों में लक्षण दिखने में टाइम लग रहा है। 40% केस जांच के बाद सामने आ रहे हैं। इससे ये बात साफ है कि corona virus फैलने में कहीं ना कहीं Silent Patient का हाथ माना जा सकता है, जिन्हें खुद ये नहीं पता कि वो corona से ग्रसित हैं। चीन, जर्मनी और स्पेन जैसे देशों में हुए शोध में ये बताया गया कि कुछ मरीजों में लक्षण दिखाई नहीं दे रहे। ये मरीज कभी भी बीमार नहीं पड़े, इनका पता सैंपल के दौरान ही चल पाया है। वहीं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के एक शोध में दावा किया गया कि corona virus फैलने की बड़ी जिम्मेदारी Silent Patient की है। आधे से ज्यादा मरीज Silent Patient की वजह से संक्रमित हुए हैं। मरीजों में लक्षण दिखाई देने के अलग-अलग संस्थाओं के अलग-अलग शोध हैं। लेसेंट मेडिकल जर्नल इस शोध में दावा करता है कि ज़्यादा सैंपलिंग नहीं होने से मरीजों का पता नहीं चल पा रहा। अमेरिका में नौसेना के जहाज़ों और अन्य जगह पर किए हुए शोध के मुताबिक तिरालीस से लेकर अट्ठासी फीसदी लोगों में कोई लक्षण नहीं दिखाई दिए, जबकि चीन का दावा है कि छियालीस मरीजों में से सिर्फ दस मरीजों में लक्षण दिखाई नहीं देते। Silent Patient को लेकर चीन ने दावा किया था कि हर जांच के मरीज में corona के लक्षण नहीं दिखाई दे रहे। इस बात से दो कदम आगे जाकर WHO ने ये कह दिया था कि Silent Patient से संक्रमण फैलने का खतरा बहुत कम है, लेकिन बाद में दुनिया भर के तमाम शोधों का नतीजा यही निकला कि Silent Patient ही संक्रमण फैलाने के मुख्य जिम्मेदार माने गए हैं। Silent Patient कैसे होते हैं, इसको आप कुछ इस तरह समझिए। जिन मरीजों में पंद्रह दिन के बाद भी लक्षण नहीं दिखाई देते वो Silent Patient होते हैं। ऐसा ही एक केस स्पेन में सामने आया था, जब एक व्यक्ति की सर्जरी की गई तब वो स्वस्थ था, लेकिन जब बाद में शक होने पर corona virus की जांच की गई तो मरीज corona पॉजिटिव पाया गया, जिसके बाद मरीज की सर्जरी करने वाले मेडिकल स्टाफ को क्वारंटाइन किया गया।
Silent patient एक तरह से खतरा बनकर सामने आ रही हैं। अब क्या तरीका है जिससे Silent Patient का पता लगाया जा सके, तो इसके दो तरीके हैं, पहला एक्सरे और दूसरा रैंडम जांच। एक्सरे को लेकर स्पेन और इटली के डॉक्टरों का दावा है कि इसकी वजह से Silent Patient सामने आ जाएंगे, क्योंकि एक्सरे में corona के ट्रेसेस नजर आ जाते हैं। वहीं दूसरा तरीका रैंडम टेस्टिंग है। corona का टेस्ट बहुत महंगा है और इसमें समय भी बहुत लगता है, इसलिए हर व्यक्ति की जांच कर पाना मुश्किल है। इसलिए रैंडम जांच एक ऑप्शनल तरीका है जिससे साइलेंट मरीज सामने आ जाएंगे। वहीं एक और तरीका भी कारगर माना जा सकता है, वो है लॉकडाउन। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की माने तो 50 दिन का लॉकडाउन Silent Patient के खतरे को कम कर सकता है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.